नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with smartness में। मैं आज आपके लिए हिंदी के कुछ important questions लेकर आई हूँ जो आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही यूज़फुल होंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, नेत्री शब्द का पुल्लिंग रूप क्या है? नेत्री एक स्त्रीलिंग शब्द है जिसका पुल्लिंग नेता होता है। दूसरा क्वेश्चन, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? सूर्य एक पुल्लिंग शब्द है जिसका स्त्रीलिंग सूर्याई होगा। अब हम लिंग की सामान्य परिभाषा जानते हैं। संज्ञा के जिस रूप से व्यक्ति या वस्तु की नर या मादा जाति का बोध हो उसे व्याकरण में लिंग कहा जाता है। अगर हम सरल शब्दों में देखें तो शब्द की जाति को हम लिंग कहते हैं। हिंदी व्याकरण में लिंग दो प्रकार के होते हैं, अर्थात लिंग के दो भेद होते हैं। पहला पुल्लिंग, यानी जिन संज्ञा शब्दों से पुरुष जाति का बोध हो वहाँ पुल्लिंग होता है, जैसे बैल, बकरा, मोर, मोहन, लड़का, ये सारे शब्द पुल्लिंग शब्द कहलाते हैं। दूसरा स्त्रीलिंग, जिस संज्ञा शब्द से स्त्री जाति का बोध हो उसे स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे गाय, बकरी, मोरनी, मोहिनी, लड़की इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन, काम का तत्सम रूप क्या है? काम का तत्सम रूप कर्म है। चौथा, दुग्ध का तद्भव रूप क्या है? दुग्ध का तद्भव रूप दूध है। अब यहाँ हम तत्सम और तद्भव शब्द के बीच अंतर समझते हैं। तत्सम शब्द संस्कृत भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, तत् और सम। तत् का अर्थ है उसके और समान का अर्थ है, सम का अर्थ है समान, यानी उसके समान, अर्थात ज्यों का त्यों। वैदिक काल में संस्कृत के जिन शब्दों को बिना किसी परिवर्तन के आज भी उपयोग में लाया जाता है उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। इसमें ध्वनि का कोई परिवर्तन नहीं होता, जैसे अग्नि, आम्र, अमूल्य, चंद्र, क्षेत्र, अज्ञान, अंधकार इत्यादि। अब तत्सम शब्दों में समय और परिस्थितियों के कारण कुछ परिवर्तन हुए और उस परिवर्तन से कुछ नए शब्द बने। उन नए शब्दों को तद्भव शब्द कहा जाता है। तद्भव शब्द का शाब्दिक अर्थ हुआ उससे उत्पन्न, अर्थात संस्कृत शब्द से उत्पन्न शब्द, जैसे मुख का तद्भव मुँह, ग्राम का तद्भव गांव, दुग्ध का तद्भव दूध और भ्रातृ का तद्भव भाई हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शब्द से क्या विशेषण बनेगा? मानव एक संज्ञा है जिसका विशेषण होगा मानवीय। छठवां क्वेश्चन, आलस्य शब्द का विशेषण क्या है? आलस्य एक संज्ञा है जिसका विशेषण होगा आलसी। विशेषण क्या है? विशेषण वे शब्द होते हैं जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताएं। ये शब्द वाक्य में संज्ञा के साथ लगकर संज्ञा की विशेषता बताते हैं, जैसे बड़ा, काला, लंबा, दयालु, भारी, सुंदर इत्यादि। इसे हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। राधा बहुत सुंदर लड़की है। राधा एक लड़की का नाम है और राधा नाम एक संज्ञा भी है। सुंदरता उसकी विशेषता है, तो सुंदर शब्द एक विशेषण हुआ जो संज्ञा शब्द की विशेषता बता रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त का विलोम शब्द क्या है? गुप्त अर्थात छुपा हुआ, इसका विलोम हुआ प्रकट करना, प्रकट। आठवां, स्थावर का विलोम शब्द क्या है? स्थावर अर्थात स्थिर, इसका विलोम हुआ जंगम, जंगम अर्थात जो चल सके। अब विलोम शब्द क्या होते हैं? जो शब्द किसी दूसरे शब्द का उल्टा अर्थ बताते हैं वो विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहलाते हैं। विलोम शब्द का अर्थ ही होता है उल्टा या विरोधी अर्थ बताने वाला। विलोम शब्द अपने सामने वाले शब्दों के सर्वथा विपरीत ही अर्थ प्रकट करता है। जैसे आय का विलोम व्यय, आज़ादी का विलोम गुलाम, नवीन का विलोम प्राचीन और इसी तरीके से और भी शब्द जो एक दूसरे से पृथक होते हैं, एक दूसरे को उल्टे अर्थ के साथ प्रकट करते हैं, वे विलोम शब्द होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वारिद का पर्यायवाची शब्द क्या है? वारिद का पर्याय होगा बादल। दसवां, कीर्ति का पर्यायवाची शब्द क्या है? कीर्ति का पर्यायवाची होगा यश। पर्यायवाची शब्द अर्थात पर्याय का अर्थ हुआ समान, वाची का अर्थ हुआ बोले जाने वाला, यानी जिन शब्दों का अर्थ एक जैसा होता है उसे हम पर्यायवाची शब्द कहते हैं। पर्यायवाची शब्द को प्रतिशब्द या समानार्थक शब्द भी कहा जाता है। इन शब्दों में समान अर्थ ज़रूर होता है, किंतु इनका प्रयोग अलग तरीके से होता है, यानी ये शब्द स्वयं में ही इतने पूर्ण होते हैं कि इन्हें स्थिति और स्थलों के हिसाब से उपयोग में लाया जाता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि पर्यायवाची शब्द समानार्थी होते अवश्य हैं, किंतु उनको इनके भाव भिन्न होते हैं। जैसे फूल, इसका पर्यायवाची पुष्प, सुमन, कुसुम, मंजरी, प्रसून इत्यादि। इस तरीके से हर शब्द का पर्यायवाची होता है, किंतु स्थिति के अनुसार उसको अलग तरीके से उपयोग में लाया जाता है। तो यहाँ हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ख़त्म होते हैं। देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.